Hello friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is Dewashish Awasthi. आज मैं आपके सामने जो लेक्चर लेके आया हूं that is very important. याद रखिएगा जो लोग भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं इस लेक्चर को एंड तक जरूर देखिएगा। आपके एग्जाम में तीन से चार क्वेश्चन सिर्फ इस लेक्चर से ही आएंगे। ओके, और ये लेक्चर है इंपॉर्टेंट अवार्ड्स जो 2022 में दिए गए हैं वो सारे मैं यहाँ पर कवर कर दूंगा, तो इस लेक्चर को एंड तक जरूर देखिएगा। इसका पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा जिसका डिस्क्रिप्शन लिंक बॉक्स डिस्क्रिप्शन में डिस्क्रिप्शन में जिसके लिंक मेंशन है। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं ऐसे कौन से इंपॉर्टेंट अवार्ड्स है जो एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला ज्ञानपीठ अवार्ड, ठीक है, ये अवार्ड एक ओल्डेस्ट और याद रखिए हाईएस्ट इंडिया का लिटरेरी अवार्ड है, ये आपको याद रखना है। और ये इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि इस बार किसको दिया गया है तो देखिए 2021 और 2022 दोनों मैंने यहाँ पर लिखा लिख रखा है। फिफ्टी सिक्स ऐसा भी कभी पूछा जाता है, फिफ्टी सिक्स ज्ञानपीठ अवार्ड किसको मिला, या फिफ्टी सेवन, तो फिफ्टी सेवन ट्वेंटी ट्वेंटी टू का है, फिफ्टी सिक्स ट्वेंटी ट्वेंटी वन का है। नाम देख सकते हैं नीलमणि फूकन, याद रखिए जो असम से बिलोंग करते हैं, ठीक है। और जो फिफ्टी सेवन है that is twenty twenty two में इनको मिला है दामोदर माजुओ, रिमेंबर, जो कि कोंकणी लैंग्वेज में जिनको दिया गया है। तो ये आपको दोनों याद रखना है, दोनों ही एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। पहले अगर पूछा जाए फर्स्ट अवार्ड किसको मिला था तो 1965 में याद रखिएगा शंकर कुरूप को मिला था। तो अभी 2022 का ज्यादा चांसेस है पूछे जाने के, रिमेंबर फिफ्टी सेवन है इसलिए पूछा सकता है, फिफ्टी सिक्स भी पूछा सकता है, याद रखिएगा, इसलिए दोनों ही आप याद कर लीजिएगा। तो ओके, नेक्स्ट हम बढ़ते हैं। याद रखिए अभी रिपब्लिक डे बनाया गया, आप सबको पता होगा, उसमें बेस्ट कौन सा ऐसा स्टेट बना जो सबसे बेस्ट है जिसने टैब्लो अवार्ड जीता है रिपब्लिक डे की परेड में, तो याद रखिएगा अगर देखा जाए तो उत्तर प्रदेश वो स्टेट बना है, रिमेंबर फर्स्ट स्टेट बना है जो फर्स्ट रैंक जिसकी आई है। थीम क्या थी उत्तर प्रदेश की, one district one product and Kashi Vishwanath Dham को उन्होंने रिप्रेजेंट किया है और उत्तर प्रदेश को रिपब्लिक डे में अवार्ड मिला है। तो ये भी याद रखिएगा, ये स्टेट सर्विसेज में उत्तर प्रदेश में तो बहुत ज़्यादा चांसेस इस क्वेश्चन को पूछे आने के, प्लस नेशनल लेवल पे भी क्वेश्चन आएगा। नेक्स्ट है दादा साहेब फाल्के अवार्ड 2020। आप लोग सोचोगे 2020 का क्यों अवार्ड बता रहे हैं, क्योंकि 2022 में 2020 का अवार्ड दिया गया है, पहली बात तो ये याद रखना, ठीक है। फिफ्टी सेकेंड है, फिफ्टी फर्स्ट अगर देखा जाए तो रजनीकांत को मिला था, वो 2019 का था, बट अभी जो दिया गया 2020 का अवार्ड दिया गया, किसको दिया, आशा पारेख को दिया गया, जो कि इंडियन एक्ट्रेस है। ओके, तो इंपॉर्टेंट है, इंडिया का हाईएस्ट सिनेमा का अवार्ड अगर आप कहेंगे तो दादा साहेब फाल्के अवार्ड है, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फर्स्ट विनर अगर देखा है 1969 में देविका रानी जो थी, इनको फर्स्ट टाइम ये अवार्ड मिला था, तो ये अवार्ड के आने के चांसेस सबसे ज्यादा है। नेक्स्ट सरस्वती samaan 2021, आपको लोग सोचेंगे 2021 का अवार्ड है, 2022 में दिया गया है, याद रखिएगा ये अवार्ड को। और आप यहाँ पर नाम देख रहे होंगे रामदरश मिश्रा जो है उनको ये अवार्ड मिला है। उनकी पोएम जो याद रखिएगा मैं तो यहाँ हूँ, उसके लिए अवार्ड मिला है, और ये अवार्ड देता है के के बिरला फाउंडेशन, रिमेंबर। और ये अवार्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में ये भी पूछा जाएगा आपके। मैं सारे इंपॉर्टेंट अवार्ड्स लेके आया उसमें सारे याद करने पड़ेंगे आपको। ओके, नेक्स्ट है, देखिए अगर हम बात करते हैं मिस वर्ल्ड की, ठीक है, मिस यूनिवर्स की, तो दोनों चांसेस ज्यादा हैं। अब ये दोनों ही 2022 में दिए गए हैं, रिमेंबर। देखिए आगे लिखा जरूर है मिस वर्ल्ड 2021, बट ये अवार्ड 2022 में दिया गया है। पोलैंड की है, याद रखिएगा, कैरोलिना के नाम से आप याद कर सकते हैं, जो पोलैंड की है, जिनको ये मिस याद रखिएगा वर्ल्ड का टाइटल मिला है, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। और मिस यूनिवर्स जो है 2021 की जो है 2022 में अवार्ड मिला है, याद रखिएगा, हरनाज संधू जो इंडिया की हैं, तो इसके चांसेस बहुत ज़्यादा हैं एग्जाम में। अब कुछ लोग क्वेश्चन पूछ जाएगा, आप कंफ्यूज हो जाएंगे यार 2021 में किसको मिला था, हम तो 2022 का याद करके आए, बट कंफ्यूज मत होना, 2022 में ही अवार्ड मिला है, तो ये इंपॉर्टेंट रहता है। अब आप बोलोगे मिस इंडिया, बिल्कुल, तो मिस इंडिया 2022 जो है उनका नाम मैं बताता हूँ, शिनी शेट्टी जो है, जो कर्नाटका से बिलोंग करती हैं, वो बनी है मिस इंडिया 2022। तो तीनों अवार्ड आपको याद रखने हैं, एग्जाम में एक क्वेश्चन आएगा। ओके, नेक्स्ट व्यास सम्मान की बात करी जाए जो कि 2021 फिर से मैंने लिख दिया है क्योंकि ये अवार्ड 2022 में दिया गया है। थर्टी फर्स्ट व्यास सम्मान है। ओके, थर्टी फर्स्ट नहीं भी याद रहेगा तो चलेगा। ये अवार्ड किसको दिया गया है ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। उनकी बुक महाबली के लिए दिया गया, अशकर वजा, वजाहट को ये अवार्ड दिया गया, याद रखिएगा। अशकर के नाम से आप याद कर सकते हैं, असगर वजाहत को उनकी बुक महाबली के लिए अवार्ड दिया गया है। और ये भी एक लिटरेरी अवार्ड है और ये भी के के बिरला फाउंडेशन ही देती है, जस्ट लाइक सरस्वती सम्मान, ये भी के के बिरला फाउंडेशन अवार्ड देती है। तो इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में चांसेस इसके भी बहुत ज़्यादा है। अब अगर नेशनल फिल्म अवार्ड्स की बात करें जो 2022 में दिए गए, उसमें क्वेश्चन आ सकता है कि बेस्ट फिल्म किसको मिली, बेस्ट एक्टर, बेस्ट एक्ट्रेस या बेस्ट डायरेक्टर। ये क्वेश्चन है, कॉमन क्वेश्चन है। तो बेस्ट फिल्म देखा जाए तो सुरई पोत्रू जो है उसको बेस्ट मूवी बनी है, बेस्ट फिल्म बनी है। और बेस्ट एक्टर उसी के जो एक्टर है सूर्या, उनको ये अवार्ड मिला है। तो देखिए मैंने लिखा भी है उसी मूवी के हैं, प्लस साथ साथ में तानाजी, तानाजी मूवी के जो अजय देवगन है उनको भी अवार्ड मिला है, मतलब जॉइंटली अवार्ड मिला है। बेस्ट एक्ट्रेस देखा जाए तो सुरई पोत्रू जो है उसी मूवी की, याद रखिए अपर्णा को ये अवार्ड मिला है जो बेस्ट एक्ट्रेस हैं। और बेस्ट डायरेक्टर देखा जाए तो सच्चिदानंद के आर, याद रखिएगा सच्चिदानंद कन नंदन जो के आर है उनको ये अवार्ड मिला है। तो बेस्ट डायरेक्टर तो नहीं, बट मेरा मानना बेस्ट मूवी और बेस्ट एक्टर के चांसेस थोड़े ज़्यादा हैं। बेस्ट एक्ट्रेस भी पूछा सकता है, बट बेस्ट एक्टर आपको कॉमन जगह देखने को मिलेगा। ऐसे अगर अवार्ड्स की बात किया तो ऑस्कर अवार्ड जो नाइन्टी फोर्थ ऑस्कर अवार्ड हुआ है 22 में, इसमें भी क्वेश्चन आ सकते हैं। जैसे कि बेस्ट फिल्म कोडा, ये पूछा जाता है सी ओ डी ए, आपको याद रखना है। Okay, best actor Will Smith को मिला है, बेस्ट एक्ट्रेस जो है जेसिका को मिला हुआ है, और बेस्ट डायरेक्टर जो है याद रखिएगा that is Jane Campion को मिला है। ओके, तो इसमें बेस्ट एक्टर पूछा जाता है विल स्मिथ, बहुत न्यूज़ में भी थे, उनको आपने सुना होगा, ऑस्कर में उन्होंने थप्पड़ भी मार दिया था, उसकी वजह से न्यूज़ में थे, तो ये भी आने के चांसेस हैं। ओके, नेक्स्ट देखा जाए वर्ल्ड फूड प्राइज 2022, ये एक तरीके से नोबेल प्राइज ऑफ एग्रीकल्चर कहा जाता है, याद रखिएगा फूड और एग्रीकल्चर का नोबेल प्राइज कहा जाता है। ये अवार्ड एक अमेरिकन क्लाइमेटोलॉजिस्ट है उनको मिला है, जिनका नाम आप देख सकते हैं रोसेनवेग, याद रखिएगा रोसेनवेग जो है उनका नाम है, ठीक है, उनकी इमेज भी मैंने यहाँ पर बना रखी है, उनको ये अवार्ड मिला है। और ये अवार्ड कौन देता है ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट बता देता हूँ मैं, ये अवार्ड जो देता है वो वर्ल्ड फूड प्राइज फाउंडेशन जो है वो ये अवार्ड देता है। बट किस पर्सनैलिटी को मिला है इसके चांसेस हैं, Current Affairs में क्वेश्चन जरूर पूछा जा सकता है। ओके, नेक्स्ट देखा है इंटरनेशनल बुकर प्राइज 110% ये आपके कमिंग एग्जाम में क्वेश्चन आ रहा है, नोट डाउन कर लो, ये क्वेश्चन आएगा, उसके बाद क्वेश्चन आ जाए एग्जाम में, उसके बाद जरूर आकर वीडियो में कमेंट जरूर कर जाना। ये 2022 का जो अवार्ड है याद रखिएगा किसको मिला है, ये इंपॉर्टेंट है, गीतांजलि श्री जो है उनको ये अवार्ड मिला है। रिमेंबर किस लिए मिला है, उनकी नॉवल जो है टॉम्ब ऑफ सैंड, जिसको आप हिंदी में कह सकते हैं रेत की समाधि, रिमेंबर उसके लिए अवार्ड मिला है। और इस नॉवल को हिंदी से इंग्लिश में कन्वर्ट करने वाली पर्सन का नाम भी आप देख लीजिए, देशी रॉकवेल जो है, देशी रॉकवेल, उन्होंने कन्वर्ट किया है। और ये जो अवार्ड मिला इंटरनेशनल बुकर प्राइज, ये टॉम ऑफ सैंड को जो मिला, ये पहली हिंदी, फर्स्ट हिंदी नॉवल है जिसको ये अवार्ड मिला है, इसलिए चांसेस सबसे ज़्यादा है इस क्वेश्चन के एग्जाम में आपके आने के। तो रेडी रहिएगा, जो इस बार क्वेश्चन आएगा आपको देखने को मिलेगा। रामसे मैग्सेसे अवार्ड, ये क्वेश्चन इस बार नहीं आने के चांसेस हैं, बट स्टिल कमेंट बॉक्स में जो वीडियो देख रहे हैं ये बताइए, सबसे पहला रामसे मैग्सेसे अवार्ड इंडियन कौन था जिसको ये अवार्ड मिला था, कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। ये अवार्ड इसलिए इंपॉर्टेंट क्योंकि इसको Nobel prize of Asia, Nobel peace prize of Asia कहा जाता है, तो इसीलिए ये कभी-कभी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है किस अवार्ड को हम Nobel peace prize of Asia कहते हैं, तो रामसे मैग्सेसे अवार्ड है, इसलिए इंपॉर्टेंट है। बहुत सी फील्ड से मिलता है, जैसे गवर्नमेंट सर्विस में आपने कुछ आउटस्टैंडिंग काम किया हो, पब्लिक सर्विस में, लीडरशिप में, जर्नलिज्म में, लिटरेचर में, उसमें अवार्ड मिलता है। इस बार चार लोगों को मिला, बट याद रखिएगा इंडियन कोई भी नहीं है, इसलिए इंपॉर्टेंट नहीं है। ओके, बट स्टिल आप देख सकते हैं, कभी हो सकता है आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाए, मैंने नाम मेंशन कर रखे हैं, पीडीएफ आपको मिल जाएगी, आप पढ़ सकते हैं, बट मेरा मानना है चांसेस कम है, कोई इंडियन को मिला होता तो ज़्यादा न्यूज़ में होता। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है स्वाति पिरमाल है, याद रखिए इनको मिला है फ्रांस का सबसे हाईएस्ट सिविलियन ऑनर, जिसको हम कहते हैं knight of legion of honour award, तो ये मिला है स्वाति पिरामल को। तो ये भी याद रखना आपको कि अवार्ड किसको मिला है, क्वेश्चन आ सकता है जो कि डिफिकल्ट माना जाएगा। नेक्स्ट देखा है A S Q award 2022, ये अवार्ड ए एस क्यू अवार्ड में बता दूं, एयरपोर्ट काउंसिल इंटरनेशनल जो है वो ये अवार्ड को देता है, जिसका हेडक्वार्टर कनाडा में मॉन्ट्रियल में है, मॉन्ट्रियल में है इसका हेडक्वार्टर। ये अवार्ड इस बार दिया गया है कोचिन के इंटरनेशनल एयरपोर्ट को, तो चांसेस बहुत हैं, केरल का एयरपोर्ट है आपको पता होगा, इसलिए क्योंकि mission of safeguarding, for its mission safeguarding की वजह से, सेफगार्डिंग के पर्पस की वजह से कोचिन इंटरनेशनल एयरपोर्ट को ए एस क्यू अवार्ड मिला है, तो इंडिया को मिला है, इसलिए न्यूज़ में आने के चांसेस और एग्जाम में आने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश ने जीता है आयुष्मान उत्कृष्ट अवार्ड 2022। यूपीपीसीएस में तो आने के चांसेस सबसे ज़्यादा है, प्लस नेशनल लेवल के एग्जाम में भी क्वेश्चन आ सकता है। ये अवार्ड इसलिए जीता उन्होंने क्योंकि उन्होंने सबसे ज़्यादा हेल्थ केयर फैसिलिटीज जो हैं वो रजिस्टर की हैं, एड ऑन की हैं, अराउंड 28,728 new health care facilities add की हैं, इसलिए उत्तर प्रदेश को ये अवार्ड मिला है। तो ये क्वेश्चन आने के चांसेस हैं बहुत ज़्यादा, क्योंकि कुछ लोग उत्तर प्रदेश आंसर नहीं लगाएंगे सोच के। नेक्स्ट है तमिलनाडु को, तमिलनाडु की जो पुलिस है उनको रिसीव हुआ प्रेसिडेंट कलर अवार्ड, जो कि प्रेसिडेंट की जगह याद रखिए वेंकैया नायडू ने अवार्ड प्रेजेंट किया। ये अवार्ड इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, जो एनफोर्समेंट एजेंसीज होती है उनको मिलता है तो बहुत बड़ी बात है, तमिलनाडु को पुलिस को ये अवार्ड मिला है। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं that is Lata Mangeshkar award. Madhya Pradesh exams की जो प्रिपरेशन कर रहे हैं एमपी के एग्जाम्स की, उनके लिए तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये अवार्ड याद रखिएगा तीन लोगों को दिया गया, एक साथ दिया गया। 2019 का अवार्ड शैलेंद्र सिंह को दिया गया है, ओके। 2020 का अवार्ड आनंद मिलिंद को दिया गया है, ओके। और 2021 में कुमार सानू को अवार्ड दिया गया। तो देखा जाए लता मंगेशकर अवार्ड तीन लोग को दिया गया, तो ये एग्जाम में आने के चांसेस बहुत ज़्यादा, एक साथ ही तीनों को अवार्ड दिया गया 2022 में। ओके, लंदन का एक होम है, ठीक है, जो कि दादा भाई नौरोजी का होम। दादा भाई नौरोजी का नाम याद करूं तो grand old man of India आप जरूर याद करते होंगे, मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ी होगी तो याद रखिए पहले इंडियन थे जो ब्रिटिश पार्लियामेंट में मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बने थे, तो इसलिए इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी रहे हैं। इनका जो घर था, ठीक है, जो लंदन में इनका घर है, उसको टैग मिल गया है किसका, ब्लू प्लेग ऑनर का। ये क्या होता है, ये होता है जो हिस्टोरिक बिल्डिंग्स होती है उनको ये टैग मिलता है। तो दादा भाई नौरोजी के घर को ये टैग मिला है, तो क्वेश्चन पूछा सकता है आपके Current Affairs में, ठीक है। नेक्स्ट है एबल प्राइज 2022, मैथ्स का Nobel Prize कहा जाता है इसको, एबल प्राइज 2022। ये अवार्ड आप देख सकते हैं, डेनिस पैनल जो है, जो अमेरिकन मैथमेटिशियन है, उनको ये अवार्ड मिला है। Norwegian Academy of Science and Letters जो है वो अवार्ड देती है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है कौन देती है, बट किसको मिला है एबल प्राइज 2022, जो मैथ्स का Nobel Prize कहा जाता है, वो याद रखना जरूरी है। This award is also very important, architecture के फील्ड में दिया जाता है। प्रित्जकर आर्किटेक्चर प्राइज 2022 किसको मिला है? अफ्रीका की कंट्री है, याद रखिएगा, उसकी वहाँ की पर्सनालिटी इसको मिला है। बुर्किना फासो जो है अफ्रीका पे कंट्री है, याद रखिएगा, वहीं के एक पर्सन है, याद रखिए, इसका नाम आप देख रहे होंगे, फ्रांसिस किरी करके इनका नाम है, दायबेडो, दायबेडो फ्रांसिस किरी, इनको ये अवार्ड मिला है। अवार्ड इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम्स में मैंने देखा है, क्वेश्चन पूछा गया है बहुत से एग्जाम्स में। Okay, Stockholm water prize, water से रिलेटेड प्राइस है, ठीक है, ये एक तरह का वाटर का Nobel Prize कहा जाता है। ओके, ये किसको दिया गया ये इंपॉर्टेंट है, बस याद रखिएगा। विल्फ्राइड ब्रुस्टेरेट को ये अवार्ड दिया गया है। नाम सिर्फ एक बार सुन के याद हो जाए, that is sufficient, professor हैं, याद रखिएगा। और स्टॉकहोम इंटरनेशनल वाटर इंस्टीट्यूट जो है, जो स्वीडन में है, वो ये अवार्ड को देती है। ओके, तो ऑफकोर्स वाटर कंजर्वेशन के रिगार्डिंग अवार्ड मिलता है। नेक्स्ट देखा है तो ये हॉकी के जो अपने गोलकीपर हैं, ठीक है, जिनका नाम है पी आर श्रीजेश, इन्होंने अवार्ड जीता है कौन सा, World Games Athlete of the Year award 2021, 2022 में ये अवार्ड दिया गया है, रिमेंबर। और ये सेकेंड इंडियन बन गए, इससे पहले एक बार ये अवार्ड और हमारी football, sorry that is hockey की ही प्लेयर रानी रामपाल को अवार्ड मिल चुका है, जो पहली इंडियन बनी थी। ये सेकेंड इंडियन बन गए जिनको ये अवार्ड मिला है, that is what World Games Athlete of the Year award. ये क्वेश्चन आने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। ओके, नेक्स्ट है स्पोर्ट्स आइकन, याद रखिएगा सुरेश रैना को अवार्ड मिला है, मालदीव गवर्नमेंट की तरह स्पोर्ट्स आइकन उनको बनाया गया है। He received sports icon award from Maldives government, तो मालदीव गवर्नमेंट की तरफ से सुरेश रैना अपॉइंटेड है। यहाँ पर ऑप्शन में आपको विराट कोहली, धोनी ऐसे नाम दिए जाएंगे जिससे आप कंफ्यूज हो जाएं, बट आंसर इसका सुरेश रैना है। ओके, नेक्स्ट है यूएन पब्लिक सर्विस अवार्ड 2022, इंपॉर्टेंट है, uh, याद है उड़ीसा की जो एमओ बस सर्विस है उसको ये अवार्ड मिला है। पब्लिक ट्रांसपोर्ट सर्विस है, आपको पता होगा बस सर्विस है, इसलिए मिला है क्योंकि gender responsive public service to achieve the SDG. SDG मैं बता दूं सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं, वहां पे इन्होंने जेंडर रिस्पॉन्सिव तरीके से बसेस को चलाई हैं, उसके लिए इनको ये अवार्ड मिला है। तो पूछा सकता है कौन सी बस सर्विस को मिला है, तो उड़ीसा की है, याद रखिएगा।
नेक्स्ट है वर्ल्ड नो टबैको डे। सबसे पहले तो कमेंट बॉक्स में आप मुझे ये बताइए, वर्ल्ड नो टबैको डे हम किस दिन सेलिब्रेट करते हैं, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। और इस बार का जो world no tobacco day award है ये मिला है झारखंड को, तो बहुत अच्छी बात है, झारखंड ने बहुत से इनिशिएटिव्स लिए हैं इसलिए झारखंड को अवार्ड मिला है। नेक्स्ट है पीएम मोदी को ये क्वेश्चन चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। लता दीननाथ मंगेशकर अवार्ड जो है पूछा जाएगा, ये अवार्ड स्टार्ट किया गया और सबसे पहला अवार्ड भी नरेंद्र मोदी जी को अवार्ड दिया गया है। तो क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में, इसको जरूर याद रखिएगा। ओके, नेक्स्ट है, अब आप देख रहे होंगे अवार्ड क्या लिखा है मैंने, थर्ड नेशनल वाटर अवार्ड 2020। ये अवार्ड 2022 में दिया गया, मैं आपको बताऊं, ठीक है। कौन सा स्टेट बना है जो कि सबसे अच्छा वाटर कंजर्वेशन में वर्क करा है, वो बना है उत्तर प्रदेश, जिसने टॉप किया है, जैसे वाटर कंजर्वेशन में बहुत इंपॉर्टेंट वर्क किया है। ये अवार्ड दिया मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति ने। ओके, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट, असम के जो सीएम है उन्होंने असम का सबसे बड़ा अवार्ड, सबसे बड़ा याद रखिए highest civilian award of Assam, Assam Vaibhav जो नाम है अवार्ड का, वो रतन टाटा को दिया है मुंबई में जाकर। ओके, तो ये अवार्ड पूछा जा सकता है असम के एग्जाम्स में, तो पूछा जाएगा, इवन नेशनल लेवल के एग्जाम्स में भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है राष्ट्रीय खनिज पुरस्कार, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। राष्ट्रीय खनिज नाम से पता चला है मिनरल्स या माइन से रिलेटेड होगा, तो बिल्कुल ये अवार्ड है to promote mining across the country. Okay, और मिनिस्ट्री ऑफ माइंस अवार्ड देती है, और ये किस स्टेट को मिला है, गुजरात को ये अवार्ड मिला है। ओके, माइनिंग में उन्होंने अच्छा वर्क किया है, उन्होंने माइनर मिनरल्स जो ऑक्शनिंग होती है उस पर अच्छा वर्क किया, इसलिए उनको अवार्ड मिला है। नेक्स्ट है इंडियन रेलवे को मिला है कौन सा award, best use of zero carbon technology. तो जीरो कार्बन टेक्नोलॉजी का सबसे अच्छा इस्तेमाल किसने किया है, दैट इज इंडियन रेलवेज, उसकी वजह से इंडियन रेलवेज को अवार्ड मिला है। नेक्स्ट है padmaawards की बात करें, this is very important question पूछा जाएगा। इस बार padmaawards जो होते हैं याद रखिएगा तीन कैटेगरी में padmaawards मिलते हैं, पद्म विभूषण सबसे बड़ा है, फिर पद्म भूषण, फिर पद्मश्री। देखा जाए तो टोटल इस बार इन तीनों को ऐड कर दें तो पद्मा awards कहते हैं। टोटल 128 लोगों को पद्मा awards दिया गया है 2022 में, जिसमें पद्म विभूषण 4 लोगों को, पद्म भूषण 17 लोगों को और पद्मश्री 107 लोगों को ये अवार्ड दिया गया है। तो टोटल हो जाते हैं 128। अगर पर्सनालिटीज की बात करूं तो देखो 4 मिला है पद्म विभूषण, तो 4 लोगों के नाम देख लिए, 3 की डेथ हो चुकी है ऑलरेडी। तो याद रखिएगा प्रभा आत्रे ये जीवित हैं, इनको अवार्ड मिला है, राधा श्याम खेमका, विपिन रावत, कल्याण सिंह। ओके, तो 4 पर्सनैलिटी हैं, इनका नाम एग्जाम में आ सकता है, किस फील्ड से रिलेटेड है आप देख सकते हैं। विपिन रावत का नाम आपने सिविल सर्वेंट में सुना होगा। Okay, Kalyan Singh public affairs, literature और एजुकेशन में राधा श्याम खेमका, और प्रभा आत्रे जो है आर्ट्स में। ओके, तो ये अवार्ड 4 फील्ड में पद्म विभूषण जो मिला है, याद रखना आपको। बाकी पद्म पद्म भूषण बताएं तो पद्म भूषण 17 लोग को मिला है। बहुत सारे लोग हैं, देखिए कुछ पर्सनैलिटीज जो न्यूज़ में रही उनका नाम मैं बताता हूँ, गुलाम नबी आज़ाद, सत्या मंडेला, सुंदर पिचई और साइप्रस पूनावाला। इनका नाम न्यूज़ में रहा इसलिए मैं बता रहा हूँ, वैसे बहुत 17 हैं और भी हैं, मैंने यहाँ पर सिर्फ आपको 4 ही बताए हैं, और भी लोग हैं। और पद्मश्री 107 लोगों को मिला है। तो टोटल आप देख लिए 128 पर्सनैलिटीज को पद्मा awards मिला है। बट इस पद्मा awards में एक बहुत इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी न्यूज़ में रही जिसका नाम था देवेंद्र झाझरिया। रिमेंबर, इनका क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि जैवलिन थ्रो करते हैं और ये पहला पैरा एथलीट है, याद रखिएगा पैरा एथलीट है पहले जिनको पद्म विभूषण अवार्ड मिला है। पद्म विभूषण नहीं, पद्म भूषण, तो पहले पैरा एथलीट जिनको पद्म भूषण अवार्ड बना है। ये क्वेश्चन पद्मा अवार्ड से पूछा जा सकता है, मेरा मानना है, इसलिए मैंने अलग से बता दिया आपको, ठीक है। नेक्स्ट है स्काईट्रैक्स वर्ल्ड एयरपोर्ट अवार्ड, ठीक है, नाम से पता चला है बेस्ट एयरपोर्ट को अवार्ड मिलता होगा। तो उसमें जो है हमद इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो दोहा कतर में है उसको ये अवार्ड मिला है। जस्ट रिमेंबर, मैंने अपने इंस्टाग्राम में भी डाला था। ओके, नेक्स्ट देखा सुभाष चंद्र, ये क्वेश्चन आएगा एग्जाम में। सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार, मतलब डिजास्टर मैनेजमेंट से रिलेटेड अवार्ड किसको मिला है? तो इंडिविजुअल कैटेगरी में आप देखिए मोदी जी अवार्ड खुद दे रहे हैं विनोद शर्मा को, और अगर इंस्टीट्यूशनल कैटेगरी में देखा है तो Gujarat institute of disaster management को अवार्ड मिला है। तो ऑफकोर्स जो डिजास्टर मैनेजमेंट से रिलेटेड वर्क करते हैं उनको ये अवार्ड दिया जाता है। नेक्स्ट है, याद रखिएगा जापान का हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है जिसका नाम है the collar of supreme order of Christian, क्या है आई थिंक इसको प्रोनाउंसिएशन आप देख लीजिएगा, क्रिसैंथेमम, याद है क्रिसैंथेमम जो है जो जापान का हाईएस्ट अवार्ड है, सिविलियन अवार्ड है, ये मिला है जापान के पीएम जिनकी अब डेथ हो चुकी है, फॉर्मर पीएम थे, इनकी डेथ हो गई, रिमेंबर शिंजो एबे, इनको असैसिनेट कर दिया गया है। ओके, तो न्यूज़ में थे। ऐसे ही शिंजो एबे की बात करें तो हमारे नेताजी रिसर्च ब्यूरो जो है उन्होंने भी नेताजी अवार्ड 2022 शिंजो एबे को ही दिया है, रिमेंबर। तो इनकी डेथ हो चुकी है अब, बट ये अवार्ड इंपॉर्टेंट है। Next PETA India 2021 person of the year कौन बनी है? ये 2022 में अवार्ड मिला है, याद रखिए इस बार बनी आलिया भट्ट। तो ऐसे क्वेश्चन एसएससी वगैरह में जो वन डे एग्जाम्स है उसमें आप जरूर देखेंगे। ओके, नेक्स्ट देखा है, this is very important, UNESCO का पीस प्राइज 2022 किसको मिला है? एंजेला मर्केल, आपका नाम इनका सुना होगा, फॉर्मर जर्मन की चांसलर रही हैं, उनको ये अवार्ड मिला है for the efforts to welcome refugees, remember उसके लिए उनको अवार्ड दिया गया है। उड़ीसा को अवार्ड दिया गया नेशनल एमएसएमई अवार्ड, ठीक है, माइक्रो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइजेस के लिए अवार्ड दिया गया है, किसको? उड़ीसा गवर्नमेंट को। तो उड़ीसा गवर्नमेंट रैंक वन पर रही है एमएसएमई के सेक्टर में। ओके, लिबर्टी मेडल 2022 ये मिला है रशिया, जो यूक्रेन के प्रेसिडेंट है, आपका नाम सुना होगा जेलेंस्की, इनका नाम आपने बहुत न्यूज़ में सुना होगा, जिस तरह इन्होंने डिफेंस किया रशिया के अटैक को, उसके लिए अवार्ड मिला है। उसको ऑफकोर्स यूएसए ने अवार्ड दिया, नेशनल कॉन्स्टिट्यूशन सेंटर जो है यूएसए का वो ही अवार्ड देता है लिबर्टी मेडल, तो इस बार इनको ये अवार्ड दिया गया है। ओके, अभी लास्ट जो है that is Nobel prize. देखिए इसका मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना रखा है, ठीक है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रहा हूँ। मैंने वहाँ ट्रिक्स भी बताई कि Nobel Prize आप कैसे याद कर सकते हो। ओके, तो इस बार के जितने भी Nobel Prize है उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रहा हूँ, आप वो मेरा वीडियो देख लीजिएगा जहां पर Nobel Prize भी हमने कवर कर दिए हैं। तो ये थे इस बार के सारे इंपॉर्टेंट अवार्ड्स। अगर इसको एंड तक देखा होगा तो डन मानो, दो, दो या से तीन क्वेश्चन एग्जाम में इजीली बना लोगे। अब क्या रहोगे सर इसकी पीडीएफ कहाँ मिलेगी? कुछ नहीं करना है, मेरे टेलीग्राम को ज्वाइन करो, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। नाम नहीं पता तो dewashish sir ऑफिशियल टेलीग्राम का नाम है। बट आप लोग कह रहे सर मुझे पूरे पॉलिटी, हिस्ट्री, ज्योग्राफी सब बहुत सारे सब्जेक्ट्स पढ़ने हैं और आपसे ही पढ़ने हैं, तो आप एक बार मेरे Application को सबसे पहले डाउनलोड करो, देवाशीष क्लासेस, देख सकते हो वहां पर सारे आपको इंडिविजुअल सब्जेक्ट्स मिलेंगे। प्लस अगर आप नोट्स चाहते हो तो Handwritten Notes याद रखिएगा आप ऑर्डर कर सकते हो, आपके घर तक पहुंच सकते हैं। यूपीएससी के एग्जाम प्रिपरेशन कर रहे हो तो उसके लिए स्पेशल आंसर राइटिंग के साथ हम पूरा प्री प्लस मेंस का पूरा प्रोग्राम रन करते हैं, उसके लिए आपको मेरे कोर्स को ज्वाइन करना पड़ेगा। आप इससे रिलेटेड इंक्वायरी जानना चाहते हो, डिस्काउंट जानना चाहते हो तो आप मुझे कॉल कर सकते हो, व्हाट्सएप पे इंक्वायर कर सकते हो, इवन आप हमें Application में जाकर इन कोर्सेज को देख सकते हो, विजिट कर सकते हो। ओके, तो यहाँ पर ये लेक्चर कंप्लीट होता है। I hope आपको जितने भी awards थे एक सिंगल लेक्चर मैंने करा दिए, ऐसे ही मैं इस सीरीज को कंटिन्यू रखूंगा और जितनी भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो सारी हम कराते आएंगे जिसमें आपके एग्जाम में स्कोर आपका मैक्सिमम हो सके। कोई डाउट क्वेरी कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें और वीडियो अगर पसंद आया हो, मेहनत पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर जरूर कर दें। Thank you.